हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने kitchen में बनाएंगे aalu matar ki sabji, वो भी बिना लहसुन और प्याज के। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान recipe है ये। उसके साथ हम बनाएंगे गर्मा गर्म पूड़ी। तो मटर और आलू की सब्जी में हम ना तो लहसुन का यूज करेंगे ना तो प्याज का यूज करेंगे। बहुत फिर भी मतलब कि बहुत टेस्टी सब्जी बनके हमारी तैयार होगी, जिसे खाने के बाद आप कहेंगे सच में सब्जी कितनी टेस्टी बनी हुई है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाता है। जब आपका कुछ अच्छा खाने का मन हो तो इस recipe को ज़रूर बनाएं। तो welcome back to my YouTube channel Shilpi house wife kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो हमने aalu matar ki sabji बनाने के लिए हमने ले लिया दो बड़े साइज़ के आलू, उसको हमने इस तरह से कट कर लिए, दो टमाटर और एक कटोरी मटर, तीन चार हरी मिर्च और थोड़े से धनिया। अब हमें क्या करना है, गैस पे रखना है एक कढ़ाई, उसमें डालना है तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डाल देंगे तेज़पत्ता, जीरा और हरी मिर्च। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। हींग का बहुत ही अच्छी सा मतलब कि फ्लेवर आने वाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, इसलिए आप हींग ज़रूर डालें। उसके बाद जब ये तड़का हमारा ब्राउन हो जाएगा तो हम यहाँ पे डाल देंगे आलू को। आलू को हम दो मिनट के लिए ढक देंगे ताकि आलू थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। अब इसके बाद हमें इसको चला लेना है। फिर इसके बाद हम देखेंगे कि आलू हल्का हल्का सा ब्राउन हो गया है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, मटर को ऐड करेंगे। मटर डालने के बाद भी हम इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे भी हम एक मिनट के लिए ढक के पकाएंगे ताकि मटर भी हमारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे एक मिनट हो गया है, तो फिर से हम प्लेट को हटाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें ज़्यादा नहीं भूनना है सब्जी को, थोड़ा सा ही भूनेंगे। अब यहाँ पे मैंने जो दो टमाटर लिए थे ना, उसको जो है बारीक बारीक इस तरह से कट कर लिया है। तब इस यहाँ पे हम टमाटर भी ऐड कर देंगे। देख के लग रहा है कितनी कलरफुल सब्जी यहाँ पे बन रही है। तो अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे मसाले। हमने आधा चम्मच डाल दिया है हल्दी, एक चम्मच के करीब हमने डाल दिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, और मैंने हरी मिर्च यूज़ किया है तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है सिर्फ कलर के लिए। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हमें अच्छी तरह से करना है मिक्स। मिक्स करने के बाद एक से दो मिनट के लिए इसको हम मीडियम फ्लेम पे मसाले को पकाएंगे। यहाँ पे हमें पानी अभी नहीं डालना है। तो यहाँ पे दो मिनट हो गया है, तो आप देखेंगे मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से पक गया और इसमें बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह से चला चला के। तो टमाटर भी सॉफ्ट हो गया, सब्जी भी काफ़ी अच्छी तरह से हमारे यहाँ पे पक गई। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। मैं एकदम जो है ना कि काफ़ी मतलब कि एकदम थिक मैं ग्रेवी नहीं रखूँगी यहाँ पे।
मैं यहाँ पे एकदम पतला सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ तो इसलिए मैं पानी ज़्यादा ऐड की हूँ। उसके बाद अब हमें लगाना है पूड़ी के लिए आटा। तो हमने ले लिया पूड़ी के लिए आटा, उसमें मैं डाल दूँगी आधा चम्मच अजवाइन इस तरह से हाथों पर रगड़ के। फिर यहाँ पे डालूँगी आधा चम्मच के करीब नमक। फिर यहाँ पे डाल दूँगी दो से तीन चम्मच के करीब ऑयल। हमें इसमें मोयम देना है तो इसमें दो तीन चम्मच के करीब हम डाल देंगे ऑयल। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम क्या करेंगे, पानी डाल डाल के इसका एक अच्छा सा डो बना लेंगे। तो यहाँ पे हमें नॉर्मल पानी लेना है, जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं ना, वही वाला पानी हमें लेना है। उसमें डाल डाल के हम इसको अच्छी तरह से इसका डो बना लेंगे। लेकिन हाँ, पूड़ी का डो जो है थोड़ा सा हार्ड होता है, इसको सॉफ्ट डो नहीं लगाना है यहाँ पे, तो इसलिए हम थोड़ा कम ही पानी डालेंगे और इसको गूँथते रहेंगे। तो यहाँ पे हमारा आटा भी गूँथ के रेडी हो गया है। तो इसे हम क्या करेंगे कि रख देंगे। अब चलते हैं सब्जी की तरफ। तो सब्जी हमारे यहाँ पे देख रहे हैं खूब अच्छे से पक गया है, मतलब इसको चार से पाँच मिनट हो गया है सब्जी को पकते हुए। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, गैस के फ्लेम को कम कर दूंगी मैं, और फिर यहाँ पे मैं डाल दूंगी आ, हरी धनिया। पहले हम आलू को चेक कर लेंगे कि आलू हमारा पका हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे आलू पक गया है। तो अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी, डाल दूँगी हरी धनिया थोड़ी सी मैंने काट के रखा है। इसको डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसको रख देंगे रेस्ट पे। अब हम चलते हैं पूड़ी तलने। तो यहाँ पे हम पहले क्या करेंगे ना, इस तरह से हम छोटे छोटे जो है इसके सारे पेड़े काट लेंगे, फिर उसके बाद हम पूड़ी बेल लेंगे। तो पहले मैं क्या करूँगी, स्लेब पे डाल दूँगी एक चम्मच तेल। तो यहाँ पे हमें पूड़ी बेलने के लिए सूखा आटा नहीं लगाना है, पूरी कोशिश करिए कि सूखे आटे से हमें पूड़ी नहीं बेलना है, क्योंकि इससे जब हम सूखा आटा लगा के पूड़ी बेलते हैं ना, तो इससे होता क्या होता है, तेल हमारा ख़राब हो जाता है। तो अब यहाँ पे हम ऑयल लगा लगा के इस तरह से हम पूड़ी बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं पहले सारी पूड़ियाँ बना के, मतलब जितना मुझे तलना है ना उतनी मैं पूड़ियाँ बेल लूँगी, फिर उसके बाद मैं इसको तलूँगी। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी ढेर सारे जो है पूड़ियाँ बना ली है। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए। तो यहाँ पे ये देखिए हमने इतनी पूड़ियाँ बेल ली और कढ़ाई में हमने रख दिया था तेल गर्म होने के लिए। तो तेल गर्म हो गया। पहले मैं इसमें एक छोटी सी पूड़ी डालूंगी। तो किसके किसके यहाँ पहले ऐसे होता है कि जब तेल गर्म होता है तो उसमें पहले एक छोटी सी पूड़ी निकालते हैं, फिर उसको निकाल के हम गैस पे रख देते हैं। हमारे यहाँ ऐसे ही होता है। तो हमने पहले छोटी सी पूड़ी निकाल ली, फिर उसके बाद मैं एक एक करके पूड़ियाँ डालूंगी और उसको हल्का हल्का इस तरह से प्रेस करते हुए तलूंगी। तो इससे क्या होता है ना, सारी पूड़ियाँ खिल जाती हैं। ये देखिए कितनी अच्छी सी पूड़ियाँ हमारे यहाँ पे खिल रही हैं। तो जब एक तरफ हमें लगेगा कि पूड़ी हमारी हो गई है ब्राउन, तो उसको हम दूसरे साइड से पलट देंगे। फिर उसको आपको जैसा इसको ब्राउन रखना है, बहुत लोग इसको एकदम वाइट ही निकाल लेते हैं, कुछ लोग हल्का ब्राउन करते हैं, कुछ लोग काफ़ी ब्राउन करते हैं। तो मैं इसको ना तो ज़्यादा ब्राउन ही करूँगी, मीडियम तरह, मतलब मीडियम कलर का मैं इसको ब्राउन कर लूँगी कुछ इस तरह से। तो ये देखिए पूड़ी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से हो गई है।
फ्राई। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसी तरह से हमें जो सारी पूड़ियाँ यहाँ पे तल के रेडी कर लेनी है। तो आप जितने लोग मतलब कि जितने लोगों को खिलाना है उतने लोगों को बिठा दीजिए, फिर उसके बाद पूड़ियाँ गर्मा गर्म तलिए और उसके बाद सर्व करिए। पूड़ी तो गरम गरम खाने में ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमने सारी पूड़ियाँ बना के रेडी कर ली हैं। अब ये देखिए सब्जी में हमारा कितना अच्छा सा कलर आ गया है। तो हम इसमें आलू को थोड़ा सा मैश कर देंगे, इससे क्या होगा कि थोड़ा सा ग्रेवी हमारे यहाँ पे गाढ़ी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे आलू को मैश कर दिया है और इसके ऊपर से मैं फिर से डाल दूँगी वापस से धनिया मैंने रखा हुआ था कट करके। तो चलिए अब हम सब्जी को सर्व करते हैं गर्मा गर्म पूड़ी के साथ। तो ये देखिए सब्जी में कितना अच्छा सा कलर आया है, बहुत ही कम मसालों में और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो गया है, बिना लहसुन और बिना प्याज के। तो बिना लहसुन और बिना प्याज के हमने बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी सब्जी बना के तैयार कर लिया है। और इसे हम सर्व कर लेंगे गर्मा गर्म पूड़ी के साथ। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिए, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। जब कभी होता है ना कि खाने में क्या बनाऊँ कुछ समझ में नहीं आता है, तो घर में अगर आलू है तो फिर तो कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आलू की इस तरह से सब्ज़ी बनाइए, अगर मटर नहीं है तो कोई बात नहीं, सिर्फ आलू से भी इस तरह से आप सब्ज़ी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने आलू की सब्ज़ी, aalu matar ki sabji और पूड़ी को कर लिया है सर्व। ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी हमारी बनके बहुत ही जल्दी से तैयार हो गई और उसके साथ गर्मा गर्म पूड़ी। तो आप इस recipe को ज़रूर बनाएं और इंजॉय करके खाएं। तो अगर आपको हमारी aalu matar ki sabji और पूड़ी की recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना न भूलें। और हो सके तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा थैंक यू.